नमस्कार, HDV News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। G20 शिखर सम्मेलन समाप्त हो चुका है, लेकिन इसके बाद अब जो राजनीति चल रही है वो अपनी चरम सीमा पर पहुंच चुकी है। जी हां, इस वक्त अगर बात की जाए तो चर्चा G20 के रात्रि भोज की भी है, उस डिनर की जिसका आयोजन देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी की तरफ से किया गया। इस दौरान इस डिनर में विदेशी मेहमानों के साथ साथ कुछ विशिष्ट अतिथियों जो केंद्र सरकार में मंत्री हैं उनको बुलाया गया और साथ ही साथ सभी मुख्यमंत्रियों को भी बुलाया गया। उस दिन भी राजनीति देखने को मिली, लेकिन अब यहां पर जो प्रतिक्रिया सामने आ रही है, क्या विपक्षी गठबंधन में फूट बढ़ती जा रही है? जी हां, ये इसीलिए कहा जा रहा है क्योंकि अब सिलसिलेवार तरीके से एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप की राजनीति शुरू हो गई है और ये एनडीए और आईएनडीआईए के बीच में नहीं हो रही है, ये बल्कि आईएनडीआईए के ही आपस में नेताओं के बीच में हो रही है। जहां एक तरफ पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee जो इस डिनर में शामिल हुई, उनको लेकर के नेता प्रतिपक्ष लोकसभा से adhir ranjan chowdhury, Congress के वरिष्ठ नेता, उनकी टिप्पणी सामने आ रही है। फिर दोबारा से टीएमसी के सांसद उस पर जो है रिप्लाई कर रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ nitish kumar का जो फोटो वायरल हो रहा है, जो pm modi ने इंट्रोड्यूस कराया nitish kumar को, हेमंत सोरेन को, उसको लेकर भी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा यानी कि हम पार्टी के jitanram manjhi जो हैं उनकी प्रतिक्रिया सामने आ रही है। एक एक करके आपको दोनों खबरें के बारे में बताएंगे। सबसे पहले यहां पर अगर बात की जाए तो mamata banerjee और adhir ranjan chowdhury की, दरअसल इनविटेशन सबको गया, Congress के कुछ मुख्यमंत्रियों ने इसका बॉयकॉट किया। हालांकि सुखविंदर सिंह सुक्खू पहुंचे हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री और pm modi के साथ उनका जो अंदाज है वो भी सबको देखने को मिला, याराना अंदाज देखने को मिला। लेकिन इसी बीच इस डिनर में शामिल होने पर mamata banerjee जो शामिल हुई उसको लेकर के adhir ranjan chowdhury जो सवाल उठा रहे हैं, कई सारी बड़ी बातें कह रहे हैं adhir ranjan chowdhury। adhir ranjan chowdhury ने कहा कि मुख्यमंत्री mamata banerjee डिनर में शामिल होने के लिए आनन फानन में Delhi पहुंची, अगर वो डिनर में शामिल नहीं होती तो कुछ नहीं होता, आसमान नहीं गिरता, महाभारत अशुद्ध नहीं हो जाता, कुरान अशुद्ध नहीं हो जाता। उन्होंने कहा कि देश के कई मुख्यमंत्रियों ने डिनर का बहिष्कार किया। अब adhir ranjan chowdhury जी को कोई ये समझाए, बेशक आप विपक्ष में हैं, लेकिन कुछ मौके ऐसे होते हैं जहां पर पक्ष विपक्ष को साइड पर रख करके सबको उसमें शामिल होना होता है। जब नए संसद भवन का उद्घाटन हो रहा था उस समय भी ऐसा ही मौका था, लेकिन ये congress party की मानसिकता ऐसी बन चुकी है कि कुछ भी होगा देश के अंदर, केंद्र सरकार कुछ भी करेगी, चाहे उसमें उनको साथ आना हो, बुलाया भी गया वहां पर, लेकिन इनका काम है बॉयकॉट करना, बॉयकॉट करना और बॉयकॉट करना। मल्लिकार्जुन खड़गे के लिए बड़ी बड़ी बातें करें, मल्लिकार्जुन खड़गे को क्यों नहीं बुलाया गया? कौन से राज्य के मुख्यमंत्री हैं मल्लिकार्जुन खड़गे? sonia gandhi के लिए भी तमाम Congress नेता लिख रहे हैं, कौन से राज्य के मुख्यमंत्री हैं sonia gandhi, कौन से पद पर हैं sonia gandhi?
जब सब मुख्यमंत्रियों को बुलाया गया तो वो क्यों नहीं आए? और मल्लिकार्जुन खड़गे जब बुलाया गया लाल किले में 15 अगस्त के दिन जब तिरंगा फहराया जा रहा था, वहां तो आए नहीं मल्लिकार्जुन खड़गे। और क्या कहा congress party ने? अपने घर पर झंडा फहराना था, congress party के दफ्तर पर तिरंगा फहराना था, लाल किले में अगर आते वो तो दो घंटे डिले हो जाता। ये तो मानसिकता है congress party की। और अब कह रहे हैं बुलाया क्यों नहीं? एक प्रोटोकॉल है, प्रोटोकॉल के तहत अतिथियों को बुलाया गया, सभी मुख्यमंत्रियों को बुलाया गया। ऐसा तो था नहीं कि केवल BJP शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों को बुलाया गया हो। mamata banerjee पहुंची, nitish kumar पहुंचे, जिन्होंने सबको इकट्ठा करके इस विपक्षी गठबंधन को बनाने में एक अहम भूमिका निभाई है। उनको लेकर भी jitanram manjhi की प्रतिक्रिया आ रही है, वो बाद में बताएंगे। पहले अभी यहां पर adhir ranjan chowdhury जो कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं? Yogi और अमित शाह के बगल में बैठी थी mamata banerjee. जब एक डिनर वहां पर बुलाया गया, सब उसमें गेस्ट आए हुए हैं, राजनीति को उस डिनर से बाहर छोड़ करके आए हुए हैं एक पद की गरिमा के नाते, उसमें भी इनको दिक्कत है कि Yogi और अमित शाह के बगल में बैठ गई mamata banerjee. ये इनकी जो कुंठित मानसिकता है उसको दर्शाता है। आगे उन्होंने कहा कि संसद में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे को डिनर में नहीं बुलाया गया है। ये कैसा अट्रैक्शन था कि वह पहले Delhi पहुंच गई, खाने की मेज पर बंगाल की सीएम ममता Yogi और अमित शाह के बगल में बैठी हुई थी। डिनर में जब सब गए हुए हैं, कोई भी कहीं भी बैठ सकता है, इसमें भी आपत्ति, और ये सबसे ज्यादा आपत्ति congress party को है। वहीं Congress सांसद ने आगे कहा कि मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि एक बार मैं बंगाल के लिए किसी वजह से Yogi आदित्यनाथ से मिला था और उस दिन मुझे BJP का बना दिया गया था, और आज क्या हुआ डिनर में शामिल होकर ये क्या संदेश देना चाहती थी, ये सवाल मैं पूछना चाहता हूं। इससे आप समझिए ये विपक्षी गठबंधन के जो नेता है आपस में ही जो है इतना ज्यादा विरोधाभास है, आपस में ही जो स्टेटमेंट सामने को आ, देखने को मिल रही हैं। adhir ranjan chowdhury कह रहे हैं मैं एक बार Yogi आदित्यनाथ से मिला तो इन्होंने मेरे को BJP वाला बना दिया, अब ये उनसे मिल गई, अब मैं क्या इनको कहूं। तो आप समझ सकते हैं 2024 की तैयारी ये कैसे करेंगे, कैसे इनमें यूनिटी आएगी। जो ये बड़ी बड़ी बातें तो कह देते हैं मीडिया में, यूनिटी है। बहरहाल वहीं अब adhir ranjan chowdhury के बयान पर टीएमसी पलटवार कर रही है। टीएमसी के राज्यसभा सांसद शांतनु सेन कह रहे हैं कि हर कोई जानता है कि mamata banerjee आईएनडीआईए दलों को साथ लाने वाली नेताओं में से एक हैं, उनकी कोई प्रतिबद्धता पर सवाल नहीं उठा सकता है। वहीं उन्होंने कहा कि adhir ranjan chowdhury ये तय नहीं करेंगे कि प्रोटोकॉल के तहत राज्य के मुख्यमंत्री G20 के अवसर पर रात्रि भोज में शामिल होने के लिए कब जाएंगे। Congress टीएमसी पर सवाल उठा रही है, टीएमसी Congress पर सवाल उठा रही है कि आप तय नहीं करेंगे कि राज्य के मुख्यमंत्री G20 dinner में शामिल होने के लिए कब जाएंगे कब नहीं जाएंगे। ये इनकी एकता को दर्शाता है। बहरहाल अब यहां पर बात की जाए अगर nitish kumar की, nitish kumar का वो फोटो काफी ज्यादा वायरल हो रहा है जिसमें pm modi इंट्रोड्यूस करा रहे हैं उनको अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन के साथ। हेमंत सोरेन भी वहां पर मौजूद हैं, झारखंड के मुख्यमंत्री, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी भी वहां पर मौजूद हैं।
वहीं इसको लेकर के अब जब nitish kumar आए Delhi से वापस पटना पहुंचे तो आकर के ही उन्होंने सबसे पहले जो प्रतिक्रिया दी थी कि ये एक अच्छी डिनर पार्टी थी। फिर आगे उन्होंने कहा कि मैं वहां पर लगभग चार घंटे तक रुका और दुनिया के कई नेताओं से मिला। ये उनकी प्रतिक्रिया थी। अब इस पर jitanram manjhi क्या कह रहे हैं? jitanram manjhi से जब पत्रकारों ने इसको लेकर के सवाल पूछा तो इस पर उन्होंने कहा कि nitish kumar तो वे व्यक्ति हैं जो कुछ महीने पहले से ही लगे हुए हैं कि मैं तो pm modi का चेहरा नहीं देखना चाहता। दरअसल ये पहली मुलाकात थी जब बिहार में BJP अलग हुई जेडीयू से और जेडीयू ने आरजेडी के साथ जो सरकार बनाई, उसके बाद ये pm modi और nitish kumar की पहली मुलाकात की आमने सामने। और pm modi ने जो इंट्रोड्यूस कराया nitish kumar को, उसको लेकर के अब ये कह रहे हैं कि nitish kumar तो चेहरा भी नहीं देखना चाहते थे pm modi का, अब तो वहां पर जाकर के बगल में खड़े हो गए। फिर आगे उन्होंने कहा कि pm modi ने उनकी मुलाकात जो है वो अमेरिकी राष्ट्रपति से कराई, शनिवार को वो उनके साथ खड़े हुए थे। ये सब आने वाली राजनीति के बारे में संकेत करता है, आगे क्या होगा आने वाले दिन में आप लोग देखिएगा। तो ये उन्होंने कहा है कि ये इंडिकेट करता है कि आने वाले समय में क्या होने वाला है। और nitish kumar को लेकर के पहले से ही ये खबरें चल रही हैं। बेंगलोर में जब बैठक हुई, संयोजक नहीं बनाया गया nitish kumar को, और उसके बाद यही खबर थी कि वो नाराज होकर के जो है आ गए, प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठे ही नहीं। उसके बाद मुंबई में जब बैठक होने वाली थी, बैठक से दो दिन पहले लालू प्रसाद यादव, बिहार में उन्हीं के साथ सत्ता चल रही है आरजेडी के साथ, उन्होंने बयान दे दिया कि एक नहीं कई संयोजक बनाए जाएंगे। बहरहाल आज तक ना तो विपक्षी गठबंधन INDIA के संयोजक बन पाए, ना ही पीएम उम्मीदवार तय हो पाया। कई महीने हो चुके हैं इस गठबंधन को बने, तीन मुख्य बैठकें हो चुकी हैं पटना में, उसके बाद बेंगलोर में, उसके बाद मुंबई में, लेकिन अभी भी कौन चेहरा होगा, कौन संयोजक होगा, कुछ तय नहीं है। और इसी बीच लगातार ये बयान जो है वो सामने आ रहे हैं। टीएमसी Congress की लड़ाई देखने को मिल रही है, अभी ताज़ा लड़ाई है। और nitish kumar को लेकर के जो अब jitanram manjhi ने प्रतिक्रिया दी है, कहीं ना कहीं कई सारे लोग जो है इस प्रकार की प्रतिक्रिया पहले से ही दे चुके हैं। बहरहाल अब इस पूरे मामले पर आपको क्या लग रहा है, आपकी जो भी इस पर राय हो आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहे HDV News के साथ। धन्यवाद।